एपी के 22 पदों का योग ज्याद करना है 22 पदों का योग अमें ज्याद करना है क्या लिखा हुआ है 22 पदों का योग क्या करना है आपको ज्याद करना है और 22 पद आपके पास देरका है कितना एक सो गुनपचास और डी कितना देरका है साथ देरका है अब हमें 22 पदेरका है एस बाइस याद करना अब यहां पर ज्याने हो यह भी वाइस यह भी वाइस इस लेकिन अंतिम पड़े वाला फोर्मूला गर लगाते हैं तो फोर्मुला होताय है णबठा 2 अंतिम पहला पत्प्रसागि सो में में लेकिन क्या नहीं परतम पड़ीन है तो नहीं फिना 21D, A plus 21D और वो हमारे पास तेरका है 150 अब यहांसन क्या करेंगे एक याद करेंगे, देखो A का A 21 का और D का मान या दिया है 7, बराबर 150 A का A 21 इंटु 7 147 बराबर 150 यह प्लस का है उधर बेज़ेंगे माइनस हो जाएगा 150 माइनस 147 बताओ एक आमान कितना या अब A का मान भी है हमारे पास D भी है तो D वाले फर्मूले से भी कर सकते हो लेकिन हमारे पास लास्ट पद है तो उससे करो फटापड हो जाएगा अब बताओ N कितना है नमें देरगा है 22 पद तो कि इसने खुट ने बोला है कि S 22 ज्याद करो या 22 पदों का योग ज्याद करो 22 पद मतलब आप क्यों हो गया N कितना हो गया 22 पर्तम पद हमने अभी ज्याद किया दो अंतिम पद हमारे पास पहले से देरगा है 150 22 में दो का भाग आया 11 बार दो जोड़ लो 151 जब भी किसी को गुना करना हो तो पहले से को लिखो 5 और एक 5 और एक और एक का एक और यह आ जाएगा इसका उत्तर AP के पर्थम 51 पदों का योग ज्याद करो मतलब हमें क्या ज्याद करना है 51 पदों का योग हमें क्या ज्याद करना है अब यहाँ पर है S N इसको हम S N भी कहते है इसको अगर ध्यान करों के दोनों को देखोंगे N का मान कितना मिलेगा आपको 51 यह प्या लिखावा जो 51 पद 51 पद मतलब N का मान कितना हो गया 51 अब हमारे पास देरका है दूसरा पद भी देरका है और थीसरा पद भी देरका है देखों ध्याद ना कभी भी कोई तो 18 में से गया चाउदार कितना पत गया चार दी का मागिना या लगातार दो पत यह दूसरा तीसरा दो नों का जो अंतरे वो क्या कहलाएगा आपके डी कहलाएगा अब लेकिन एग हाई पे एग याद करना है तो एम यह त्यार रख दो एगो बताओ दूसरा पत गयात करने का फॉर्मला क्या है ए पलस डी ओर दूसरा पड़ हमारे पां कितना दिया वगटो पहला पताने कितना है वी अमने गयात कर लिएँ वी कितना है चार अब पराप चाउदा उस्जाद गटा दो एक आमान आएगा चाउदा मैंसे चार गया एन यहां पर हमारे पास तूसर बाद दिये रमारे पास फीस म्म यहां से और हैंक सी, जूड़ने पर उरहा हा पास चाहेंगे हो पर parents by rock लेकन और भी न दिचतल ने पर जाएंगे इंगी शा surgende की उठेस आई प्लस में अब दी आ चुका है आचुका है सब आचुका है रमें क्या करना है अब बढ़ा दो का योग याद करने का फर्मूला क्या है अब दो की संक्या इका वन और एंध यह के युडा है चार का अंपर आप को एक इस वाली को यह यह तो वाले को डी कहते हैं अनका मतलब होता है एक्ष्वल मतलब अगर आपको महलूम जल जाया ना तो खुद को सब्सक्राइब आप समझ में आजा है कि मुझे कैसे यह दो देरका है सब्सक्राइब लगाचा आप दो पर देरका है इसका मतलब इसके बीच में जो अंतर है वही डी कहलाएगा अब दी मेरे पर आ गया दूसरा पर देरका है तो मैं एक ग्याद कर लिता हूं तो अब कुछ का माइन चलना थे यह ग्याद करने के लिए कौन कौन सा नियम अपना ना है कि मुझे ए और में हर क्वेश्ण में एक चीज़ है ए और डी ए और डी आने के बाद आप कोई पी ची प्रहले गुणा होगा बाद में हम जोड़ बागी करेंगे लिए बदाव पीस का और पचास इंटू चार दो सो यह है 51 और यह है दो और यह कितना हो गया गुणा भाग करो उत्परा जाएगा दो का भाग यहां किती बाद आएगा दो सीरों का जब भी किस्वाग्या से ग इन दोनों को ऐसे लिख दो अब इसमिया को इन दोनों जोड यह आ जाएगा इसका उत्तर इस वजाए ग्यादा का नियम यदि किसी एपी को समान के स्रेडी है उसके साथ पदो का जोड इतना है और शित्रा पदो का जोड इतना है तो बताना है कि एन पदो का जोड कितना ह वोग को एन पडोले ऊइंघधे इसने विल आकशन चोन का चीतना है मैं किट पचास सब स्सेक्राइश सब 7 रोगज्रों का चीटर रिगंड़ का चीटता मैं तनस्वा जोड योग रिखिर सब्सक्राइब करेंगे तो यह आता है और शत्रा को सब्सक्राइब करने पर यह आता है अको एन से गुणा करने पर एन स्क्राइब कर यह लगना है और अगर आपको सन ग्याद करना है तो फर्मुला होता है झाल विदा प्लस एन माइनस वन फोटक दी देग अगरमें अगर थाद करना यह वाला ग्याद करना एट तो तो हमें A and D चाहिए कोई आपर S नंबुलाए तो मतलब N काही बहुत है नहीं पहले A and D जाद करने पड़े हैं हमें पहले इनका उसे करना है इनका उसे करके A and D का संदीक्ण बनाना है और वास हमें AOD जात करना है अपने को यहां पर शुम्पल सा त्यान लगाना है आपको पहला मिया से लेटे तो प्रिस्कोल करते है अपर अपर यहां पर आएगा यहां तो यहां पर यहां पर यहां पर आएगा साथ बटा दो पहला पताने कितना है वह एलिग दो अपर नवी एंगे नए सांथ और दी कितना है बी अम में पताने कितना आया तो कि अम बनाएं अब दो को यहां गुणा एशाम इतरा अउल्टा हो जाएगा यह रिग कुंपचास इंटु दू बटा सा उल्टा हो जाएगा भाग वाला गुणा में गूना वाला बाग में बराबर हो गया है दो एंध प्लस 7 में से एक गया त्रेटी अब यह क तो काड destructive top मिरतों आँए अरह टांज नना अबशन आपका वाज इसमैं यह जाता है साथ भाज न फसकी सबस्कलेशार है सैंतों धूम तो आपको थे करांव तो हमें तेना हैं 216 कि अब कुछ त्सको देख और फ़र्क पड़ने वाला नहीं है इसमें दो हुआ को नुटमों और इसमें दो का फाग है और यह हो गया हमारा सम्मीगर नमबर यह के अब यही तरीका आपको किस विदे भी करना है वाप को यह भाई दर कि अब गया करते हैं यहां पर इसके लिए यह को सहीं एस एन मतलब एस जोड़ कितना है 200 गुणब अब यहां पर एन एक प्लस तीम दी अब आपको इतर भी बनाना तो दोस्तों बहुत हैं कितना है 17 बटा दो एक आमान क्याद करना एंका मान 17 और डी का मान क्याद करना कि यह दूर आएगा से मिशी के तरह उल्टा हो जाएगा यह वाला टू कॉपी है बड़ा बस संक्या चेंज है और कुछ नहीं तो उपर आजाएगा और 17 भाग में आ जाएगा बराबर दो ए 17 में से एक गया सोला डी अब लोग कट है वोकार दो 17 का भाग इसमें जाता है 17 वार अत्रा इंटू इंटू अट्रा दो सुगूर्ण अब्ड़ का डबल 34 बराबर दो ए प्लस सोला डी तो सब के अंदर दो का भाग दा रहा है हमें यहां पर देना है दो का भाग इसमें दो का भाग इसमें दो का भाग इसमें दो का भाग अब हम क्या करें कि समीकर वाहां लिख देंगे समीकर नमबर यह उतार दो अब इसको हल करें किसमें आीश्या किया ताम अट करेंगें है करता है हो दान करा करते के देखो चैन्ज करें नहीं का हैं आट में से तीन गया पांच 16 से सांध गया है और गुणा है तो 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 दी का मान कितना आएगा तो दी का मान आएगा आपके कितना दू बाग दोगे तू अब दी का मान हम राखेंगे आपके सम्भिकर नंबर एक में और एक आमान भी याद कलें देखो यह रख दो एक आ ए तीन का थीन डी का मान दो बराबर देर का है साथ एक का मान आ जाए कितना साथ का साथ यह कितना होता तीन नुनी इस होता हुदर भी दो यह मु Toma दे वह इन दो और गा इंके अकर आएं अगर हम इसकी यह डिले तो पहला पर क्या है 7 नंत्र पर अंता कितना रिका नुट्प का आंत क्या है कि सब जोड ठेना तो में सब फ्री यहां रही यह नहीं में सब्सक्राइब करना है तो फर्मला यह रहा है तो यहां पर भी आएगा आपके एन बटा दो फोस्टक दो इंटू वदाओ एक आमान कितना है पहले हमारे पास अब हमारे पास अब फास एउड ए तो एन नहीं लेना है एन कामान क्या आएगा थो यह कितना एक है फिर्मला क्या है एंन-1 इन्टू डी कामान कितना है दो कि हल करते हैं यह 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 एकर आया बटा दो नवट्टा दो इक हम अभी हाल कर दो एकम दो एन, माइनस दो एकम दो एकम न बटा दो था ही है। जो कटे वो कारव दो दो कट गया एक दो प्लस का ने दो कट गया तो न बच गया अब दो दो से दो कट गया तो क्या बचा एन इंटु एन जिसका मतलब वहता है अगर है तो हमें क्या करना है 15 प्रदो का योग याद करना दो यह पर आन लिखा नहीं आप लिखा यह पर वन लिखा यह जिसे मालों मैंने यहां पर वन लिखा यहां पर वन लिखा, तो मुझे यहां भी क्या लिखना है, वन लिखना है, चार एकम, चार और तीन, साथ, अब लेते हैं दूसरा पद लेते हैं, यहां पर मैंने दो लिखा, तहां पर, इस एन की देखा दो लिखा, तो इस एन की देखा भी क्या लिखो, दो लिखो, तो हमे तीसरा पत ज्याद करना हो तो तीन प्लस चार इंटू तीन यहां पर तीन लगा दो तीन लगाएंगे तो तीसरा पत आजाएगा चार्तिया बारा बारा और तीन अब आप इसमें चेक करो भी याद करना कुदा को जान देना वे इन दोनों नम्बरों के बीच में कितना गयप है चार का गयप है इसका मतलब यह समंत्र सेडी में है तो हम लिखेंगे यह एपी में है अगर एपी में है तो हमें 15 पदों का योग ज्याद करना है अब योग ज्याद करने के दिए वह दो फ़र्मुलें यह तो डी वाला यह तो यहां पर दी रगा वाले उससे कर सकते हो लास्पद के लिए हमें दो कितने पदों को लवास पर तो तो हम 15 पद गयाद कर लेंगे जैसे यहां पर मुझे 15 पद गयाद करना है इसका मतलब वह अंतिम पद होगा आपका देखो तीन का तीन चार का चार और यहां पर कितना आपके 15 1012 15 तो 4 60 60 मत अगर यह ता यह यह नहीं है अगर यह लिखांगा फंद है कि हमारे पास यह है और में 15 पड़ों का योग याद करना है पहला पद गयार्म और अंतिम पद गया द송ट पहला मतलब यह वन अंतिम बास मतलब जिपने पदों का योग पूचा है वह तो हुस पड याद करना है याद करना है पहला पर कितना है साथ पहला पर कितना है याद करने की थरूत नहीं है लेकर इसमें बोल लिया याद आपको याद करनो और यह वाला उपन्त्रा पर यह पहला पर निग्याद करना र्लोर पर यहां सब्सक्राइब पंदरा पंदरा अब शितर का आधा गरो अब गुणा करो पंदरा पाना पिच्छो सब्सक्राइब शाथ बैथालीश वह साथ होते हैं आपके बावन और यह आएगा आपके उत्तर देगो इसने अपी का बोला इसने हमने यह वाले घ्याद किये चेक करने के लिए अगर यह नहीं कहता है तो और यह संपल को सुना आगा है वाला झावा गया और आ चांड वद्सक्राइब कर लेंगे तो काम मन जाएगा और आप इससे दिवाली अगर आपने यह विश्मुपत ज्याद किया तो आपको D मिलेगा और फॉर्म्ला लगाना बढ़ा और अगर आप चाहिए निट्वड़सुतर में करना है तो आप ए और लास्ट पत ग्याद कर लो आप अगर ए और एवन और एटू लेंगे ना तो पिर वह एसन वाला फरमला आपको लगाना पड़ेगा जैसे अगर माल नहीं यहां पर मैंने यह नहीं लिया और मैंने यह क्त गया है नो माइनस का पांड नो nut 2 नाया है यह नो मैंस सत्भाट कर लो है डूसरा पग हो सब्सक्राइब समाइब अब यहां पर जो एन के पास लिखावा था चार अब यहां के पास क्या लिखावा यह प्रप्र गाएगा मानस पांथ तो यह जो मानस का एक मानस चा कितना हो गया अगर आप दी याद करोगे ना इस लगए बड़ा वाला अगर आप पहला पर दो लास पर लोगे यह लगा देना अब क्या करते हैं अगर अगर आपने यह और यह लिया कुछ बड़ा फॉर्मला लगेगा और अगर आकर आपने पहला पतर दूसला पत लिया तो यह वाला अंतर निकालो अंतर रिगे करना है एक का मान कितना हमने यहां पर ग्याद किया भी चार एन कितना पंदरा और डी कितना माइनस पांच याद तो योग याद करना है वो थोड़ी याद करना अब यहां भाग भी रहेंगे नमबर चार गुनी कि पंदरा में से एक गया तौधा इंटू पॉइंट पांच यह है पंदरा बटा दो और यह कितना है आपके आठ तो देंट पांच बते हैं सुट्तर सुट्स किसका आएगा माइनस पांच अब यह है आपके पंदरा बटा दो शुट्तर में से आठ गे यह आएगा माइनस का बासट पंदरा का पंदरा बासट में दो का वाग दो इक तीस भूना करो प्लस माइनस पंदरा एकम पंदरा असल का टील से अगर आपने एवन इटू लिखा टी वाले फरमूल से करना पड़ेगा और आपने एवन और यह लिखा तो आपको लक्रत वाले फावार्मूले से इसमें भी अंतर 4 का इंतर 4 का तो लिखेंगे ये वाला एपीいます इंटा पर आप प्रवा ज्याद कर लो आप चा ओप दो इस वाले को भी ऐसे ज्याद कर सकते हुँ क्य़ शंक्रिया की उप्स ओची के 24 यह जह बहुँतYes को जड़ दोगा जिसका एनवापग यह तो नौ माइनस 5 एन कपांच एन ले वाइन वापग एन वापगभी वह तो नो माइनस 005 005, चोईस पतों का योग याद करना अंतिन पसे क्याद कर लेते हैं दो को एका मतलब एवन और लास्ट पत का मतलब कित्ना पता है पता है तो चोईस पत ले लो है अब यहां पर मैने one माना है तो यहां पर मैं क्या लगूंगा वल और यहां पर मैने चौईस वाना है तो यहां पर भी क्या हूं ऊछ वैंज से क्या ओए और Fig चार और देखो 9 का 9 24 फंदे 120 गटाव कितना आता है माइनस का 111 अब हमें ग्याद करना है पदों का योग कैसन ग्याद करना है फॉर्मुला क्या है एन बटा दो पतंपध प्लस अंतंपध संग्या जमों कितने पदों का योग याद करना है 12 पदों का एन का मां कितना आएगा पहला पद चार अंतिन पद 111 अच्छोईस में दो का बार कितने बार जाएगा बारा बार जाएगा और 111 में से 4 गया माइनस का 107 गुणा करो 12 इंटू 7 च्छोईसी और 12 एकम और माइनस का और यह आएगा इसका एंसको यदि किसी एपी के एं पदों का योग देगो एं पदों का घ्याद करना एन बोलते लेकिन यह बोला एं पदों का योग योग बदल हो गया कि लिए वहाला है सभष त्हार इन मायनस एन सप्वेश यहां लग्र्दाई है इतने नंदिशरक मेंनबया सब्मोन करना सब्कूमत सभशेब सब्सक्राइब दो दूसरा पद आएगा च analogy saw sermon दिया रोकु इस्मिल नहां सौल अगर मैं यहां पर one रखता हूं कि अगर मैंने यहां पर one रखा तो मुझे यहां पर भी कैं रखना है । 1 रखना है आट पाथ चार एकम यह चार स्वेर बदो कितना आया तो पहले पद का जोड़ पहले पद का पहले पत का प हम सुदी रहता है जोगोँ यहसे मालो मैंने आप लिएखा तीन-5-7-9 ऐसा लिख दिया पहले पद कितना है एवन आपका तीन है और एस वन भी कितना है आपका पहले पता जोड मतलब तो जोड जली करोगे ना हमें साथ होती है जैसा अगर माल मैंने कह दिया बताओ दूसरा पत कितना है पांच तो बताओ एस पूगत रहे हैं एक तुम बताओ गया शुरुआ से दोपनों का जोड वा आट अगर मैं बोलू एलतीन बताओ कितना है एक मतलब होता है तीस्टाओ पताओ जोड वाताओ भी न अरपांच आट आट और साथ पन्ञा इंप अन्तर है पहला यह स्वन का मतलब अलग ए यश्राव ने जिसका बताओ अ इनका मतलब अलग अलग अब तो भीर हैं श्रु सुन का मतलब। सब्सक्राइब करें लिया प्रक्राइब करना या रच प्रक्राइब आपकी यह 18 अब में समय सब्सक्राइब अब यह हो गया इसमें विलाए है एस वन किया है अगे बोला पर्थम दो पदों का यूग किया है शुरुवात के दो पदों योग किया है तो हम गया करेंगे हैं यहां पर घ्या ग्याद करने वाले हैं एज टू ख्याद करने वाले जहां पर वन लिखा हुआ में क्या लूँगा यहां पर भी क्या लिखने वाला हूं तू इधर भी तू इधर भी गोटू जा एट और तू दूजा प्रभाद के पहले पत्र फत्रोड इतना है और दो घ्रत इना दो दिदी थे रहेगा दो ध्यान देना कि दो मेरे पास स्ञे मेरे पास स्ट्रे अनक्स वन अनने अगर आपको कभी भी एस से ए में जाना है अगर आपको कोई भी पत ग्याद करना है फ़र्मला यह होता है अगर आपको को आपको किसे एक अग्ला पत गता दूंगा अगर दोनों को आपस मैं ना आप में पर ऐसा नौल अग्यादक की जोड मीजिका दूगा तो मुझे गया मिलेगा तो मुझे अगर एटू चाहिए न तो दो एसे क्या दोता है तेन अहां दूसरा पत्षी अ किया मुझे इश एक की मिल गई कि अब कुझे अब देख़ी जगो डश्च पत्थ लूसरा पत्षी कितना है लुग् सबस्क्राइब पर अब बोला एक्जम्ब लेका सुरुवाद के दो पतों का जोड पता इंदों जोड कितनी है यह दो चार भी आ रहे है तो हमें यहाँ आपके शुरुवाद के दो पतों मिल गए यह मैंने आपको एक्जम्ब लेका सुनता है था कि से निक देंसेशन देंहें से थेलो होता है अगला आपको एक को घ्याद करना है तो क्या करेंगे जोना को इसना मुझे वपर्मुले व्य गयाद करना है तुक्त कर ना है heavenly यह उतरतetो के सब्स है तो मैं कहले हूंगा एस बारा माइनस एस इग्यारा बारा पदों की जोड़ लेकर इग्यारा पत्य की जोड़ घटा दो तो यहां पर हम यह सब करने के बाद हमारे आफ पार अब खुद आगई अब अब वड़ी कितना है घीका वागया दूसरा माइनस पहला पार कितना है आए किया इसकरिया मुझे जयार करना पर्रेश अब लौध इस वापद और ऑर थी जिए आ हैं only फीज फेला मुझे गयार करना है थी सरा परता परता फार्मिला का थी करने का लेस्ट तूड़ी बदो एक कितना ए है ती यह ती और डी कितना है अब या गया तीन अब दूनी किता है यह एक मैं सब घू गया मैंस ए तो यह आ गया मैंस ए अ अब अब ज़े याद करना है अब याद करना है एक प्लस नोडी कि इतना बताओ ए देर का आपके तीन दू का दू और डी का महां कितना है दो फोडिया नो है कितना है नो इंटू माइनस का दू इनका तीन नो दू नी अठारा में से तीन गया है माइनस के तीन दू अब मुझे क्याक करना आप मुझे घ्यात करना है एंग और ऑपत क्या अब मुझे ज़्यात करना है दूदम मुझे गयात करना है तो मैंने A और D लिखा था, N को ने लिखा, यहां वुझे N वापद की आदकर, N वापद मतलब भी करता था ने को, यह वाला, बना को ऐसा बनाना, इस को बोलता, N वापद, को इस प्रकार को बनाना, रेखिपका बने, अटोमेट्स को ध्यान देना, बनाओ एका मान कितना बनाओ एका मान है न को एन रिरको और डी कितना है हल करो थीन का उगणा करो दो एकम लेकिन किसका आएगा माइनस का दो माइनस माइनस और लो एकम बदाव तीन और लो कितने हो गए पांच माइनस यह आगया आपका एन और देखो अभी मैंने यहां पर एक लिखा देखो एक लिखूंगा तो बजह कौन सा पत मिलेगा अला पत पांच में से दो गया कितना आएगा अगर मैं यहां पर दो लिखो दो दुनी पांच में चार गया क्या मिला पर यह एन वापद है मतलब जो यहां पर एन की देखे लिखो गया आपको मिल जाएगा पहले क्या था पहले ऐसे दियावा था तो आप पत घ्याद कर दें अब ऐस सब्सक्राइब करना है एस वन को ही एवन कहते हैं लेकिन एक ग्याद करने के लिए आपको एस टू मैसे एस फन गटाना पड़ेगा जैसे करोगे तो आपको शुरुवाद के वोपद मिल जाएंगे अब उसके बाद दी याद कर लो पिर जो बोला वोपद ग्याद कर लो पीस करता है एक दो साल ओता है लोकाम जान सकता है दोस्रवाद के 40 नंबर का जोड़ कितना है है बताना तो यहां पर जो शंकिअट शे से बाजी है बताओ चह से भाज्यं से बनने वाली एक बतानी एंसे भाक्त सब्सक्राब करता कर शैम सने फिर बार हम में जाता है फिर 20 top 10 में जाता है ऐसे dific informative तो अगर आप यहां पर ध्यान लगाओ करना है अन्तर भी कितना है चेका भाग देना इसलिए कितनी संख्या है चा 맞는 है तो एन आप मतलब 40 वा पत्लाइवा पत्ला मतलब 40 वा इन प्लाइव स्क्राइब चालीश वा पत्लालटान है है छे हैं और सारवंत कितना है कि छे कम छे हैं कि चैनल चौप पर सुलगा पांच अठारा और पांच कितना होते हैं तेईस जोड लोग इतना होता है है दो सो छालीच यह आगया आपके पास 40 वाप जिसको महले के लिए अंतिंप यक हैंungs ? दिह वाला प्लिस था होगा आप लनीच रहे हैं अब मुझे गयाद कर रहा है पदों का नहाद करनायेया ब्रणुक्त म मुझे फर Tool मतब송 है है एन बटा दो पहला पद प्लस अंतिम पद और डीवा लगाओ के तो फिर यह वाला याद करें जो जो च नहीं है अब लगाओ देगो पदों की संख्या हमें 40 पदों का योग याद करना था हैं कितना हो गया 40 पहला पद ज्य हैं और अंतिम पद दो सो चालीज है अंतिम पद अब चालीज का आदा बीस के दो सो चालीज और चैया है जीरो का जीरो चालीज का डबल होता है बोराणवे और दो का डबल होता है चार यह आएगा चार अजार नौसो बीस वाट के पर्थम 15 गुनेज़ जिसमें आट का भाग जाता है शुरुवात के 15 नंबर जिसमें नंबर जाता है बता वरम अप ये कौन सी है पहला क्य आएगा आठा याठ के बाद क्या आनेवाला है तो बांध के बाद 16 आनेवाला है एक तो आएगा आठा के बाद सोला- आठाट के बाथ 18 के बाद बद 226 उसे करते करते हमें किते नंबर लेने हैं हमें हमें लेने किते नंबर है पंद्रा नंबर किते नंबर लेने हैं पंद्रा संख्या लेनी असे उन सब किया करनी है आपको जोड करनी है तो हम क्या करेंगे या पर या तो कर ले असे पहले आप क्या करो अंतिम पत ज्याद कर लो और उ और शार्व अंत कितना है 16 में से 8 गया 8 और आपको कितने पदों का जोड़ गयाद करना है 15 पदों का जोड़ गयाद करना है लगाओ फॉर्मूला एन बटा दो दो ए प्लस एन माइनस वन पोस्टक डी यह लगाओ तो एक ही फॉर्मूलें काम बन जाएगा और यह लगाए तो आपको दू-दो फॉर्मूल लगाने पड़ेंगे पहले अंतिमपद याद करो अंतिमपद मतल़ पंदर वापद ए प्लस दो दो डी लिख कर लो पर्तमपद आठ पदो कि संक्या पदो का अंतर की तरह है आठ का अले गरों को तरह जाएगा यह है पंदरा बटा दो यह है आठ दो नी अब पंदरा में से एक गया चाहुदा इंटू आठ गुना भाग करते दो दो यह है वही आपके पंदरा बटा दो पर्तम यह कितन देगा शोडा दे रुखा है और चाहुदा एंटू आठ होता है आठ चोग बत्ती एक सो बारा यान लिखेंगे हम एक सो बारा पंदरा बटा दो एक सो बारा और शोडा एक सो अट्थाइस अब लोग कटे वो कार दो बाके लिखना आई है दो का बाग यह जाता है छे बार और चार बार पंदरा को गुणा करना है चौशट से पंदर चौक साथ असल का छे नब्बे और शे कितने होते हैं छे आणवे और यह आ जाएगा इसका एंस जीरो और पचास के बीच में आने वाली विसम संख्याओं का योग बताओ जीरो और पचास के बीच में आने वाली संख्या एं इन दौनों के बीच में आने वाली विसम संख्याओं हमें लेनी है पहली संख्या कौन सी यह जो विसम है एक संका मतले बता है दू चार छे आठ जास पार ऐसे अब यहां बोला विसम जिसमें दो का भागन जाता है उनको लेना है एक के बाद कि आएगा एक ती पांच साथ नो 11 13 चलता रहे चलता रहेगा एंड नम्बर कौन सा है पांज नम्बर एंड नम्बर कौन सा है गुन 50 क्योंकि हमें कहां से कातर लेना है जीरो से 50 के पीच में जो भी नमबर है वह हमें 0 से लगा कर 50 तक इनके बीच की संक्या लेनी है जिस जो क्या हो आपके जिसमें दोका भाग नहीं जाता हो एक टीन पांस साथ नो वाली ही लेनी है तो लाशन क्या पचास पचास सम आगे आगे नहीं जाना है पचास से अंदर पचास ऐसे आप खुद देखो गे तो सिंपल पता है सबको कि किसमी है यहां पर देखो हमें ए मिल गया बताओ पहला पत कितना है एक वाल शार वनत कितना है दोका अंतिम पत कितना है यह हो गया वी आपके घुंपचास मीं हमें घ्यात करना है पटों का यूग अब यूग के लिए चाहिए एल क्षिञ तो फॉर्मुला कि अन बराबर ए प्लस एन माइनस वन ब्रेकेट डी अब दोखो अंतिमपद 59 अंतिमपद कितना आपके परतमपद एक एन पताने कितना एक ज्याद करना है और डी कितना है दो बैसे एन 35 है क्योंकि आज इस सम उती आदी पिर भी ज्याद कर लें थे प्लस का एक इधर बेज़ दो n-1 गुणा करेंगे से 2 से 59 में से 1 गया और ये गुणा में तो जाएगा बराबर n-1 अब ये बताओ भाग दो चोईस बार बराबर n-1 किसे एक को इधर बेज़ दो तो n का मान आएगा कितना आपके है चोईस प्लस एक बराबर कितना है 25 अब हमारे पास n भी है डी भी है लास्ट पद भी है तो जो मर्जिया है वो फोमला लगाओ और आप उत्तर ज्याद कर लो हम क्या करते हैं आपर sn ज्याद करते है यहाँ पर n का इतर ज्याद कर लिए अब n आने के बाद आपको योग याद करना है फार्मला हो जाएगा n बटा दो पहला प्लद पहला प्लस अंतिम गुणा बाग करो जोड बागे करो पदों की संग्या कितनी हैं पत्चिस पत्म पद एक और अंतिम पद उन पचास पच्चिस बटा दो इंटू उन पच्चास और एक पच्चास कट जो कार दो बो का भाग यहाँ जाता है आपके पच्चिस बार पच्ची इंटू पच्ची श्यस्व पच्ची गुणा करना है ईया आएगा उत्याओ दिनमार कारे से सम्मंतित किसी ठेके में एक निश्ची टिथी के बाद कारे को विलब से पूरा करने के लिए जुर्मान लगता है कोई काम दे दिया आपको मकान बनाने का कुछ भी दे दिया आपको इक मकान मनान दे दिया अगर आपने ऐट टाइम दे दिया वही दो महिने थीन महिने साल पर टाइम दे दिया अगर आपने इससे ज्यादा एक दिन भी ज्यादा लिया तो क्या लगेगा आपके उपर जुर्माना लगेगा अगर आप एक दिन लेट होते हो तो आपको 200 रुपय का जुर्मान लगेगा जर्माना अब यहां मेसा जर्माना निकाल नगालना है अगर आप पहले दिन मतलब आपने काम लिया एक महीने एक पूरा ओगया और आप एक दिन अभी तक आपका काम पूरा नहीं हो और एक दो दिन लेट फुए तो कितना रुपर देना पड़ेगा आपको अगर आप दो दिन लेट होगे तो आपका ये बढ़ता जाएगा से तीस्तरे दिन के लिए 300 रुपे जुर्माना अब नहरे दिन लेट होगे तो टोटल साथी चार सुपे मिलाकर तीन का पूरा एक साथ ऐसे एक करते हैं जुर्माना हर बार 15 रुप बढ़ता रहेगा वह ऐसे आपके एक प्याती रहेगी एस जुर्माना लगातार बढ़ता रहेगा अब ये कहा रहा है एक फेकेदार आगे नुम्हानी रूप में कितनी लासी अदा करनी पड़ेगी अगर वह 30 दिन का विलमब करता है 30 दिन तो इसने काम भी न ही न किया फَّ合 किया थीक लिए थीन का कुल जुरुमाना जॉर्माना है अब कुल जुरुमाना क्याद करना है थं हमें यहे था मैं सनु तप्रना अब यहां पर बुला है कुल जर्माना ग्याद करना है कुल जुर्माना कितना आपको बढ़ना पड़ा वो जुर्माना ग्याद करना है उसके लिए क्या ग्याद करो SN फॉर्मुला है एन बटा दो दो ए प्लस एन माइनस वन कोस्ट दी अगर लिखा वाता ना तीसवे दिन का जुर्माना बताओ तो हम एतीस ग्याद करते ए प्लस गुंद्टीश दी यहां बोला तीस दिन का विलंब कर देता है और तीस दिन में कुल जुर्माना कितना पड़ा कितना जुर्माना क्याद करना है पूरा कितना जुर्माना हुआ टोटली वह ग्याद करना है यहां करता है कि तीस दिन का एक साथ कितना जुर्माना है वह हमें ग्याद करना है अल करते हैं देगो कितने दिन लेट है 30 दिन तो 30 दिन का कुल जुरुमाना परना पड़ेगा उस्तो 30 बटा दो पहले दिन का जुरुमाना 200 रुपे 30 दिन तक का जुरुमाना परना है और प्रती दिन 50 रुपे एक्ष्ट्रा देने पड़ते हैं तो तीस का आदा पंदरा या लग प्यान नहीं तो पंदरा दो सो का डबल तीस में से एक गया गुंतिस इंटू पचास हम देखो पंदरा का पंदरा यह है चार्सो प्लस गुंतिस इंटू पांच करो गुंतिस गाड़ा आदा कितना वता है स्टाटी साउदा और जीरो का जीरो गुणा करें अपने साथ इसको जीरो गुणा करों कर तो यह आए पंदरा इंटू यह जोदेशो और चार्सो बता है अठारह सो पचास जीरो का पंदरा इंटू पांच 75 असल का साथ पंदरा एक सो बीस एक सो बीस और साथ कितने होते हैं कि एक सो शटाइस असल का बारा पंदरा बारा होता है स्टाइस तो आपको 27,750 रुपे का जुरूमाना बरना पड़ेगा किसी स्कूल के विदियार्ट्यों का उनका सेक्सिक प्रजिशन के लिए साथ नकत पुरुष्कार है कितने इना मिल रहे हैं अभी साथ इना मिल रहे ह कितना इनाव है। साथ तो पख़ल फरुस्कार को हम बोलेंगे अंडख़ यह अंड लोगली कह बिफ oggi साथ कि संक्या इनको इनाम मिलेगा कोई अब आगे लिकावाय कूलए के रूपे ईization रखी गई है, वक्रवड़ सातों में 4 अंब मस्तों अंद और फ्य उन्हों को आपको नियुह साथ तो थे ऊंँने का फेल प्रिंग कि लें लिवाश थे लोगा सातु नड़कों को जो रची ढम हुआ पिना है पर तेख पुरुसकार अपने ठीक पहले पुरुसकार से 20 रुपे कम है तो बता हो यह जो है 20-20 रुपे का अंतर आ रहा है अब वह अंतर क्या कहलाता है डी कहलाता है और डी कितना हो गया बता हो माइनस का 20 डि कितना आएगा 20 रुपे कम है तो माइनस में 20 रुप अधीक है तो नहीं जैसे मानलो कि पहले को 100 मिला अगले को 80 मिला और डि ज्याद करोगे तो 80 में से 100 गया तो कितना आएगा माईनस का 20 तो 20 किसमें आ गया माईनस मोने साथ जनों को इनाम देना है तो N oneself होगिया साथो की इनाम दे रहे उसकी पुल राह से चाहे है पुलभ होग कि लिए आता है योग ज्याद करना और अंतर कितना है 20-20 रुबे कम है अगला दियावा है परतेक पुर्षकार का मान गयाद करो परतेक पुर्षकार मतलब पहले आप पहला इनाम लियो अगर आप एक गयाद कर लोगे तो फिर क्या करना है 20-20 गटाते रो उसका मतलब आप क्या गयाद करना है एक गयाद करना है अगर आपने पहल सामला क्या है एन बटा दोौध प्लस एण माइनस वन कोस्टक ली को संबके कर क्या क्या दिया भाय यह आपको यहांपा लिखणना है कि यह आपको आ जाएगा कि इसका मतलब यह होता है तो तो फिर उप्रॉलम मी नहीं है रगर पुल इनाम की राश शाह सो रुपए कुल विद्यार्थी जिनको इनाम दिया जाएगा साथ दण, बटा दो पहला इनाम किसको दिया जाएगा रोप के इन का मान साथ अनाम है और 20-20 karan रहां, अब दगो, यह इतरा आएगा न, दोगो यह खुना हम है इतरा जाएगा क्या आपके दो, आपके 100 इन्टू, 600 इन्टू, 2 बता 7 इतरा उल्टा हो जाएगा, यह उद्र एतरा जाएगा, इसर्फ दो ए, 7 मिसे एक गया, 6 इन्टू माइनस का 20, अब जो कटता है वो काड़ दो बाक आपको लिकना आई है साथ का बाग यह दाता है आपके 100 का डबल मैं यहां लिखने वाला हूं 200 बराबर दो ए प्लस माइनस माइनस हमें यहां लिखना है माइनस प्लस माइनस 20 इंटू 6 120 यह माइनस का इदर बेज दो प्लस हो जाएगा बराब कितना दो ए वदाब दो ए बराब कितना आ गया 320 गुणा है तो भाग में ए का मान आएगा 320 बटा दो भाग दो पहला इनाम पाने वाला कितना मिलेगा पहले वाले को कितना मिलेगा सेकीन वाले कितना मिलेगा बीश कम फिर और बीश कम फिर और बीश कम फिर और बीश कम फिर और बीश कम और बीश कम और बीश कम और तो होगा पैसे खितम होगे साजने थे वकित रुपागे यह साजने और सातों का इनाम है आप जोड़ के देख लेगो यह कितना होता है 200 और दो बाहर भी पेड लगाने अब कैसे लगाएंगे दो ध्यान देना यह निर्ने लिया गया कि परतेक अक्सा का परतेक अनुभाग बहला भाग भाग आए अपने काक्सा की संच्छा के बरबर प्रेड लगाएगा जैसे वालम है पहले क्लास में पट रहा हो तो एक पेड लगाऊ दूसरे का दूसरे का दो पेड लगाएगा और दूसरे का दो पेड लगाएगा प्रतेक अक्सा के पहले कि प्लस एक पेड ब्लस एक पेड प्लस एक पेड तो पहली क्लास को लगाने कितने के तीन पेड़ ऐसे अगर आप बारवी क्लास में पढ़ रहे हो तो बारा पेड़ प्लस बारा पेड़ प्लस बारा पेड़ कितना लगे हैं 36 अगर आप पहली क्लास में पढ़ रहे हो तो मतलब एक आमान कितना हो गया अगर आप लास्ट बारवी क्लास में पढ़ रहे हो तो अ प्लसए कुल बारह क्लासों ने कितने लगयाँ है आए भारा पहली क्लास ने कितने लगाया यंदि कई तीन्स सिंब आ 12 में दूखा भाग और 36 और तीन नौचंग चौपन शलगा पांच छेथिया अठारा अठारा और पांच तेईस तो कुल मिला के कितने पेड लगे 234 पेड लगे केंद्र ए से आरंब करते वे केंद्र ए से मतलब यहां से शुरू करना है इजर से यहां सुरू करना है आपको और बारी बारी से केंद्र ए से बी को लेते वे फिर बी को सी से सी को डी से साके चलना आपको केंद्र मानना है तो वहला ए और बी को केंद्र मानना आपको और यह त्रिजिया है यह त्रिजिया दे रखी है अब यहां पर लोगो यह त्रिजिया कितनी है 0.5 है और यह त्रि से बढ़ रही है अब यहां पर लिखावा है यहां पर आगे सागे अर्धिवर्थ दे रहा है यह दो गा मतलब पर आपको लगा ता कितनी बात रहना है गोल गोल अब इसको बोलता है परिष क्या ने परिष कहते हैं जैसे हमें से फिख्थ पहले यह यह ग्याद करना पड़ेगा है इसकी हमने ये तीजा लेनी पड़ेगी है कि ये ऐसे हो मुझे रहा है ना कि इस इस आ गोभू रहा है realize करना पड़ेगा कि सबसे पहले इसने कितना यहां से यहकंट कितना रस्ता अतरा किया है तो पहले मुझे हां यहां पर रहां करना में लमबय याद करना है तो मैं करता हूँ ऐसे घुम रहा है तो इह बोलरा है कि कि बार में उलकितनी लंबय वोगई किन hair- phosphorus हमें फर्ट рок कंडड परुद करने में अधनुख हुल हम याद करता है आलवन मतलब यहाद करनी यह क्या है Its व्रत की परीदी यह क्या है अर्ध वर्थ की परीदी है है फौन परीदी-दिलिस यान अन्हें मतलब दो कर जाएगा अर्दवर्थ का मतलब क्या हो गया आई आल हो गया वे हम लेगे कि हमें हर्दवर्थ पूम्रानायात क्या आता है दो मतलब यहां से यहां तक आनने के लिए यह फ्रमला लगाना पड़ेगा पाई प्याद पाई का मतलब कितना होता है 22 बटा साथ ओर तरिजा कितनी है यह दिदी यह जिए रहे रहे कि यह 0.5 पाईंट पाई मतलब आदा कि एग इग्यारा बटा साथ सेंटिमेटर तो सेंटिमीटर आपको लिखना है मतलब ऐह मेरर हमने पहले ग्याद कर लिया यह जो लंबर हेरी वो कितनी है 11 गर्फटा यह 11 गयाद करना है यह फैशल फाज है ब करना है वे फैसे फैसर फैसे परब्च पांच जिसका है और अदिनी ग्याद कर लिए ऐडर जो आसे यह अपके वह सकते यहां है अब आमे लेना है यह वाफत का ग्यात कर लेंगे आपके 13 वाफत मैं यह आप लेता हूं सिफ्धाई लेकिन हां सब्सक् AOAmax है जोक पर हתवारे पास ट्रिजिया नहीं कि मैं तोसी हम्हें नहीं मिलेगाई जिसरे मिलेंगा ईटो मिल जाएगा लगास कि पाइब का मतलब होता है 22 बटंट साथ पहले हमने 0.5 लिया तो हम यहां से यहां तक आगए अब हमने क्या करना देकर द्यान देना अब हमें 2 लेना घ्लिहरे की द्द कूर देना अब हमें इसको त्रीजा मानना यह त्रिजा हो जाएगी और यह हो जाएगी इसकी अर्ध परिदी त्रिजा लेनी है कितनी आदा आदा कितना हो गया एक लेंगे न तो यह वाली दूरी ज्याद हो जाएगी यह ग्याद करना है तो संपल सा है कि हमें यहां पर कितना लेना पड़ेगा एक लेना पड़ेगा चाहे हैं तो तर क्या जाएगा थाएश बटा साहत हम ऐसे मिल जाएगे मैं हमने क्या भी स्ट पहली से बार में आया ग्यारबर्टा साथ डूसरी बार में आया बटा साथ多 शुर्क वार में क्या भाइगा इत्री बटा साथ 40. तो आपके ऊपर लिखाओ आप यह चलते रहेंगे तो यह अब यह पर दो देखे सो गया लिए तो गया आपके उपर लिखाओ भी एग्यारा बटा साथ इस यह पोड़ा इस इस नहीं से गया 11,7 क्या बचेगा 11,7 बचेगा क्योंकि 11,7 बढ़ रहे हैं 10 इस सहाथ साथ निचे चाहिए अब तोटल कितनी बार गूम ना है जो 1 3 बार गोमना है, n कितना ओ गया आपके, 13 हैं दिखा हुआ, कि 13 बार से आपको गोमना है, तो n हो गया आपके 13 हैges tremend says, अब हम थाना n बटा 2 2 ad एन माइनस वन कोश्टक डी यहां पर निकालने के लिए फिलम लगाओ ए तेरह ए तेरह लगाना पड़ेगा फॉर्मूला देखो तो उस्सों भी कर सकते हो फिरम लिकना पड़ेगा एठेरह बाराद क्या होता है एप्लस बारादी अगरे निकालने बताओ कितने पदों का जो 10 बता साथ कुए कि और एन कितना है 13 है और अन कितना है, 11 ब coercionि के यह सब्सक्राइब कर दो एक सो बत्ति बटा साथ है यह लेंगे लेस्ट अपर इतना एक लेस्ट अपर साथ यह दोनों सेम यह दोनों भी सेम तो कितना होगा 22 प्लस 132 वापक गोई तेरा बटा दो इंटू दोनों को जोड लेंगे दोनों को जोडने पर कितना आता है एक सो चौपन बटा साथ यह आपका तेरा बटा दो है यह जैसे मैं इसमें भाग दूंगा भाग दिबार आएगा 22 बार 22 आते 154 अब जो करता है वो काड देंगे त दो इसमें इसका भाग जाता है इज्यारा बार इज्यारा बार इसमें गुणा कर देंगे तरि आएगा 143 एक सो तैयालिस आएगा इसका एंस्वत कि दोस्तों लट्टो का धेर है यह पर तीन लाइन दिखाई है बहुत साइए लाइन दिखा दिन दिखा दी अब धार आता अब इनको से जमाना एं ने पैल लैन इंगे 20 अल इन इंगे यह लिखावा आए कि सबसे नीचे वाल कितने आ रहे हैं उनिस पिर कितने हैं बताना है कि कितनी लाइन बने वाली है कि अब दर्गोड द्यान ज में दो फेडर गितनी सब्सकी होते सुर्वात की लेंच में तुर्भ थीन होते है। लग् Sonoda लेंट इसे उपर किपनां यगे तो कितना पिंगे सकती हितना निस हो ल क्लाइट है उसके ज्यादा कभी हम시는 के लग्र interpretного तुम्हसा क्षाध कि तो यहांप कितने लट्ट है लिट्रा लाइन में 20 तापको तो उत्तर है वो 20 से कम आएगा 20 से जदा नहीं आएगा अगर आता है तो उसको कार देना यहां भी लट्टो को हम 20 से अधिक नहीं रख सकते तो उत्तर आएगा हो हमें वो रखना अब बताओ अगरं देखो ध्यान पहली पंक्ति में पहली पंक्ति में लट्टे कितने है पहली पंक्ति में लट्टे पहली पंक्ति में लट्टे पहली पंक्ति में लट्टे पहली पंक्ति मतलगया हो गया एवन एग इतना हो गया 20 ऐसे बदो डूसरी पंक्ति में कितने है दूसरी पंक्ति में कितने हो गया इसको हम बोलते एट we the two too के मैंने कम और product डी कितना है दी आया है मैंने जोजरह माहिन हम इन उप्रा यह कंआ हो रहा है यह यह अपर एका हो रहा है można ल्इन से के प्रह गए हुआ कि रिखाते हुए आपके मां आस तरह दने Entre過來 पहले वाल यह रखाएगा हमसा ऐसा जाने कि मेरे पास तीली है यह एक पहले हम रख दो इसके निचाए जाएगे एक पहले यह रखना पड़ेगा आपको इसलिए पी में पहले यह आएगा 20 19 18 ऐसा आएगा तो बताव डी कितना आगे आपके माइनस काए कुल कितने लट्ट ह है पुल लट्टे हैए 200 है कि माट्तो हो गया SN कितना हो गया 200 अब अब अ मुझे है इत distant करना है जोल जोला कि में कितने लट्टे हैं सबसे उपर वाली लाइन में कितने हैं हमें बताना है और कितने लाइन बनी वह भी बता सकते हैं आप अब दो हमारे पास D है A है S है तो कौन से हम लगाएंगे हैं S N वाला और D वाला N बता दो दो A प्लस N माइनस वन को स्टक D S N कुल लट्टे कितने हैं 200 कुल पंक्टा कितनी हैं हमें मालूम नहीं हम क्या लिखते हैं आपर N लिखते हैं बताओ A कितना यह हो गया आपके 20 N कितना है ग्याद करना है और D कितना माइनस का एक वह बड़ा वाला फ्रमला है वो दी का समिकन वाला है यह यह दर जाए कितना हो जाएगा 400 बराबर N का N 20 का डबल अब यह है माइनस का N माइनस माइनस और एक का एक यह है 400 N का N अब यहाँ पर दो चालिस प्लस का और एक भी प्लस का तो चालिस वर यह कितना हो गया 41 माइनस एन एन आपके माइनस में है अब यहाँ पर दो तूटे करते हैं दो गुना करें कितना आता है 41 N ऐसके क्ले पहले यहिल दो 400 अर इसको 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 कुना करो 1 2 n एसने कौन बोना कर चाफ हो न जोचवोड्र Drive तो कंच का अओक है तुर्भण गर जोड़ सर्थ गोडहजन वोका भाग 200 जो का भाग 100 गोडाध पौर 2 जो 1 का भाग 50 गोडहजन वोका भाग फिर पांच ऑब फांच ऑब फिर पांच का भाग इसका मतलब होता है 16 इसका मतलब होता है 25 कितना होता है 16 इंट पच्छे कितना होता है गुणा करो तो 400 और जोड़ो कितना होता है 41 हम यहां लिखते हैं माइनस के 16 इन और माइनस के 25 इन क्योंकि यहां पर क्या है सब यहां पर प्लस हो तो दोनों सेम स्टाइन अब यहां पर माइनस में दोनों किसको हो गए है माइनस के तो दोनों क्या आ रहा है एन कोमन एन माइनस 16 इन दोनों क्या कोमन आ रहा है प्लस माइनस माइनस इसमें भाग जाएगा 16 बार बराबर 0 अब N-16 क्या आगया भी आपके common इते बचा यह नमबर N-25 बराबर 0 पहले यह वाला माइनस का उतर बेज दो और माइनस का उतर बेज दो अब देने उत्र प्रस के आगे है कौन सा सही है कौन सा घलत है तो आपका यह एंस वर राइट है अभी पताया था आपको सबसे निच्वल एंव किनने हैं 20 तो 20 से अधिक लट्टे निया सकता दिया प्रगना है कि मतलब N का जो मान है वह 20 से अधि वुचक अजक देकर का नहीं हो सकता अभी वोला है शाब से उपर वाली पंक्ती में इसलिक लटाएं अगे सोला नहीं पर कौन सा आ बताना हं influences की सोली लाइण पर कितने लट्ट आंगे हमें ज्याद करने हैं तो देघो तो असक सेता कि प्लस 15 D जो फुर्ण लाइन है किटनी मनी 16 सबसे उपराओ लाइन को हम क्या बोलेंगे 16 लाइन बोलेंगे अब उसके किन लटे है जात करने है पताओ एक कितना 20 और डी कितना है या माइनस का एक बीस का बीच 15 एकम गटाओ पांच सबसे उप्पर लैनम कितने लटे हैं पांच लटे हैं और यह हो जाएगा इस क्वेश्चन का एंस एक आलू दो अड़ है यहां पर दो को अलू रखे हुए हैं क्या करना इसको नियम है कि आपको जाना है और एक आलू उठाकर वापस आना यह पहली बार में अगली बार में वापस से आपको जाना पर वापस से आना एक आलू उठा उठा कर आपको आना है और जाना इसके कि हो और हमें गयात करना है कि लड़की कितनी दूरी तैक करेगी जब 10 पूरे पूरिसर अंदर आ जाएंगे एक बार में केवल यहालू उटाना है तो दो सबसे पहले नंबर वन एक याद करना यह मतलब पहली दूरी क्या करेगी पांच मीटर जाएगी तो पीन अलुज़शन घंदी हो लड़ी चौत अलुज़ का हाथ में बाकी अलुपड़े हुए है तो देगो सबसे पहले क्या क्या है इसने यहां से यहां तक पांच मीटर जाइए और पांच इन यहां आई तो प्लस प्लस थीन पर ने प्लस प्लस था अब प्लस तीन प्लस थीन आज ना पर आप पांट तेन आठ आना है तो आठ का डबल कितना हो गया तो यह पहली बार में दूरी टैगी और यह आपके दूसरी बार में एसे हम आगे भी ज्याद कर सकते हैं लिए हमें दो भी बहुत प्छाईए बताओ डी कितना हुआ अब मुझे घ्याद करना है कुल दूरी बतानी है कुल दूरी एसन घ्याद करना है तो ऐसे लगाओ फॉर्मूला एन बटा दो दो ए प्लस एन माइनस वन को स्टक आप लास्ट वाले से भी कर सकते हो तो लालू कितने दस अलू है तो पहला आपको दस वापत ज्याद करना पड़ेगा ए प्लस नौ डी लास्ट पता जाएगा एसन याद कर ले ना अब ज्याद कर देगो कुल कितने आलू है दस आलू कि जंगिया दस पहली बार में कितनी दूल 드 है फ्याद करना यहां याद करना लेंगो दस का आदा पाँच दस का डबल प्लस दस में से एक गया नो इंटू छे पाँच का पाँच बीस प्लस नो चंगे चौपन पाँच का पाँच और चौपन और पीस कितना होता है चौपन पाँच यह प्लस पाँच का गया हुआज़ा आदा आतक ना पतार पेसे पचास रुपे पांच रुपे गिवा प्लस रुपे गिवा है जोट पाँच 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 कितना होता है पर जीरो का जीरो पर यह आएगा इसका लगो इंपरेंट लगाना तीवी के सेट है तो तीसरे वरस में 600 टीवी बनाता है अब यहां पर लिकावा यह मानते हुए कि परतेक वरस उत्पाजन एक समान रूपसे बढ़ा एक समान रूपसे व्रती वरतल हुई हुआ पच्छीस या पचास या सोट ही हबार बढ़ा ही अब पतानी कितनी बढ़ा ही इसने हर साल कुत्न कुछ ने बढ़ाया है क्या चैसे चार्वल्ण के उव्यार कुछ ने मुझे एक याद करना ना वर्ष में उत्पाधन यार्त करकर क्या अगताओ एधस है और यहां लिका हुआ है साथ वरसों का कुल उत्मदन क्या हो गया है एसनि लेकिन ज्ञार करना है साथ सालों का ज्याद करना घृद्द कर ने सेवन हैं अब यह यह V morning's अब यह सब क्या करेंगे ए जाद कर लेंगे डैटा द्यान देना इसर पहला एंफ कहो को a3 का मतलब क्या होता है k plus 2d और वो हमारे पास दियावा है 600 हमारे पास a7 का मतलब क्या होता है a प्लस 6D जिसका मतलग वहता है 700 चार साल में 100 बड़ा एक साल में 25 बड़ा डी का मान कितना आएगा 25 हल करो लेगो साइन क्या करना पड़ेगा चीन ये कड़ गया च्वैमें से दू गया और यहां बचाया माइनस का 100 गुना है तो तो डी का मान आएगा माइनस के 100 बड़ा माइनस के 4 भाग देंगे भाग जाएगा आपके 25 बार और यह है आपका सम्मिकर नंबर ए इसमें रख कर हम क्या करेंगे ए भी याद कर लेंगे जैसे हम करते हैं तो पांट कर दो में सेम वही तरीका है अब दो एका ए प्लस का प्लस दो का दो डी का मान कि बड़ा कितना देर का है 600 देखो 25 का डबल कितना होता है उदर बेजिए 50 एका मान आएगा 600 माइनस 50 कितना गया पांट सो पचास अब हमें क्या गयाद करना है एक तो अमने गयाद कर लिए पर्फंवर्ष नो परफंड़र दस्काजना किया है 1 10 अ फामूला ग्या है मैं a plus 9, दि पता हो पहले साल में कितना उपद्न गिया 550 उत्पाद्न गिया अधर बार कितनी वृद्दी हो रही है पत्चिस की वृद्दी हो रही है यह तो है आपके 550 पहले व्रस का उत्पाद्न और यहां गुणा कर देंगे कितना होता है दो सो फटिस दोनों को जोड़ लेंगे कि दोनों को जोड़ेंगे कितना है बता होगा सांसो पुछोट पर अब मुझे क्या ग्याद करना है साथ वर्सों का खुल उत्पाजन में ग्याद करना है तो यहां पर मुझे ग्याद करना ह सब्सक्राइब यहां पर यहां पर यहां पर इसका मतलब यह क्या होगा लास्ट पर अगर सब्सक्राइब अगर आपको दिमानी चल रहा है अंतिम पद के लिए तो फिर लगा दो बड़ा वाला फामुला उससे हल कर लो फामुला क्या है एन बटा दो पहला पद प्लस अंतिम पद हल करो देगो हमें साथ सालों का कुल उपधन गयाद परना है कितने साल है साथ पहले साल में कितना उपधन और आखरी जाल में कितना उपधन सांसो आखडी मतलब सांत्य साल में अब दोगों ये होता है सांत बड़ा दू और यहां जोड़ लो 1250 सांत का सांत 1250 का आदा होता है 625 उना करो साथ पंजा 35 असल्गा तीन 17 असल्गा एक 62 वर एक तई अनिस चार अजार तीन सो पिच्चोतर टीवी बनाई सांस साल के अंदर पुल टीवी उतना बना हमारे पास एपी देरगी है अधनी क्या प्लीए जाया के उंका योग कितने हो जा एग एकीतर हो जाए multiplying माइनस का तीन गटा के देख लेना माइनस का तीन होता है और योग कितना दे रगा है योग दे रगा है कितना इसके बोला कितने पद लिए जाएं कितने पद मतलब हमें क्या रहना है है एंड ज्याद करना है वह वदी का समिकन वाला तो बताओ यहां पर देखो कैसन का फर्मॉला क्या हो है एंड बठादो दो ए प्लस एंड माइनस वन कोस्तक दी बताओ पदो का योग अठटर पदो की संखिया ज्याद करनी है प्रतम पद च्वाइश पदो की संखिया ज्याद करनी है चारवंतर माइनस का तीन यह दर जाएगा गुणा हो जाएगा इत्वाटर का डबल कितना होता है एक सोच अपन इह वता है सोला तोला एक पंदरह एन तो इसका डबल अर्टालिस अब यह गुणा तीन एकम माइनस का तीन एन और माइनस माइनस प्लस तीन एकम यह है 156 यह न का अ यह भी प्लस का निवी प्लस का नमबर नमबर गिंदने मैं और यह आपके माइनस का यह यह 156 गुणा करो 51N और इसको से गुणा करो 3N स्क्वेर अब इमको इदर लियो तो देगो यह माइनस में गजाएगा प्लस में यह प्लस का इकाउट गजाएगा प्लस में गजाएगा सबमे किसका बाग जा रहा है पाँ बाग दो बढल बड़ाबर में 6 एसा आution कौन सा नंबरे बूण ना तो वां और घुटा जोड़व तो उपर आता है क्यों सा नंबरे टेर च्वझ बावन कितना होगया है निया तो दोनों प्लस के निया दोनों ही यह रहा माइनस यह रहा माइनस यह इसलिए बता रहा हूं आपको रहा आपके common इसमें N बढ़ गया N कट गया तो 13 इन दोनों में 4 common N का N plus minus minus भाग गया आपके 13 बार बराबर में 0 बदो N minus 13 क्या आपके common और N minus 4 बढ़ गया यह और यह बढ़ गया बराबर में दो भाग करते थे माइन सो भाग गया गया ङृप्मां जोडंगे इंटो घ्या को जोडन ऋख के लेंगा यह यह आप आप चार को जोड़ेंगे तो भी टतर आएगा और त्यरा जोड़ेंग तो भी किता आएगा जोगो आप करके लिए दो चुछ इवेड़ेंगो इकीस अठारा पदा आगे के लिए लूँ जैसे अठारा के बार निया आएगा गटाओ तिन तिन पंद्रा बारा नो तीन शे आ मैं इत्क् shoulders जोड़ है इत्ट्र आएगा इंचारों कि इतने होई है कि रही यह रहल है एकम्यां सब्सक्राइग नहीं को अमने और इस लिए तोबिम सब्सक्राइग इत्ने ही इत hatte आये इसमें असे नहीं हो marin अविस webinar तेरा या चार तेरा या चार चार को जोड़ों तो भी तोत्र आता है और सब को जोड़ने पर आधी संग्या जूरतियादी गड़ जाती है और यह बोड़ एक्जाम है आयवा भी यह नमबर में